Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों कैसे हैं आप लोग। इस लेक्चर में हम सागर जिला और सागर संभाग के अंतर्गत आने वाले सभी जिले डिस्कस कर लेंगे। दोस्तों आपको जानकारी के लिए बता दूं, सागर संभाग के अंतर्गत 6 जिले आते हैं। सागर खुद, दमोह, पन्ना, छतरपुर, टीकमगढ़ और निवाड़ी। तो ऐसा करके सागर संभाग के अंतर्गत 6 जिले आते हैं दोस्तों। तो पूरे 6 जिले में इस एक ही लेक्चर में डिटेल में डिस्क्राइब और एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा दोस्तों। तो आइए शुरू करते हैं दोस्तों। सागर को मध्य प्रदेश का स्विट्जरलैंड भी कहा जाता है दोस्तों। डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है, मध्य प्रदेश का स्विट्जरलैंड किसे कहा जाता है। आपको जानकारी के लिए बता दूं, मध्य प्रदेश का स्विट्जरलैंड हनुवंतिया टापू को भी कहा जाता है। हनुवंतिया टापू दोस्तों ये खंडवा जिले में नर्मदा नदी पर स्थित एक टापू है जिसका नाम है हनुवंतिया टापू। उसे भी मध्य प्रदेश का स्विट्जरलैंड कहा जाता है। तो अगर क्वेश्चन आएगा मध्य प्रदेश का स्विट्जरलैंड किसे कहा जाता है, तो सागर ऑप्शन देगा तो सागर लगाना है, या टापू का नाम देगा तो हनुवंतिया टापू, हनुवंतिया टापू को मध्य प्रदेश का स्विट्जरलैंड या मध्य प्रदेश का गोवा हनुवंतिया टापू को कहा जाता है। तो सागर जिले समझ में आ गया। तो दोस्तों सागर जिले की स्थापना किसने की थी? तो सागर जिले की स्थापना, सागर शहर की स्थापना 1660 में उड़ान सिंह ने की थी। किसने की थी? उड़ान सिंह। क्या नाम था इसका? उड़ान सिंह ने की थी, है ना। उड़ान सिंह। अगर ऐसा ऑप्शन नहीं देता तो ऐसा देगा दोस्तों, उदान सिंह, उदान सिंह, उदान शाह, उदान शाह भी दे सकता है ऑप्शन में, है ना। उदान शाह या उड़ान सिंह, ये दो नाम मिलते हैं दोस्तों। कई बुक में उदान शाह लिखा हुआ है, विकिपीडिया में उदान शाह लिखा है, उड़ान शाह लिखा है। तो सागर शहर की स्थापना 1660 में उड़ान सिंह या उदान शाह ने की थी, याद रखना है दोस्तों। ये डायरेक्ट क्वेश्चन अपने को आ सकता है, है ना। मध्य प्रदेश का एक महत्वपूर्ण शहर है, महत्वपूर्ण शहर महत्वपूर्ण जिला है और भारत देश का हृदय जिला कहलाता है दोस्तों। ये भारत देश का हृदय जिला भी कहलाता है। सागर जिला NH 26 और NH 44 पर स्थित है दोस्तों, है ना। इतना याद रखना है। उसके बाद अपन बात करेंगे सती प्रथा के प्रथम साक्ष्य एरण अभिलेख से मिले हैं दोस्तों। एरण अभिलेख बहुत इंपॉर्टेंट अभिलेख है, ये भानुगुप्त का अभिलेख है। कई बार तो ऐसी क्वेश्चन आ जाता है एरण अभिलेख कहाँ है, तो एरण अभिलेख सांची में है, सॉरी एरण अभिलेख सागर में है। सती प्रथा के प्रथम साक्ष्य इसी अभिलेख से मिले हैं दोस्तों। ये भानुगुप्त के एरण अभिलेख, ये किसका अभिलेख है करके क्वेश्चन आ सकता है, ये भानुगुप्त का अभिलेख है। किसका है ये? भानुगुप्त का अभिलेख है। भानुगुप्त के एरण अभिलेख से मिलती है हमको जानकारी सती प्रथा की पहली, जिसमें किसी गोपराज नामक सेनापति की मृत्यु पर उसकी पत्नी ने सती होने का उल्लेख मिलता है, है ना। क्या मिलता है एरण अभिलेख से हमको? सती प्रथा के प्रथम साक्ष्य मिलते हैं। इसमें क्या हुआ था, गोपराज नामक सेनापति की मृत्यु होने पर उसकी पत्नी के सती होने का उल्लेख मिलता है। गोपराज क्या था? सेनापति था एक। गोपराज नामक सेनापति की मृत्यु होने पर, सेनापति की मृत्यु होने पर उसकी पत्नी के सती होने का उल्लेख मिलता है। एरण जो मध्य प्रदेश के सागर जिले में बेतवा नदी के किनारे स्थित है दोस्तों, है ना। यह अभिलेख हमको प्राप्त हुआ है। तो ये सती प्रथा का प्रथम, भारत में सती प्रथा का प्रथम साक्ष्य अभिलेख एरण अभिलेख है। ये भानुगुप्त का अभिलेख है, सागर जिले में है, याद रखना है। एरण का पुराना नाम स्वभोग नगर था दोस्तों, डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, है ना। एरण का पुराना नाम क्या था करके क्वेश्चन आएगा, स्वभोग नगर था, स्वभोग नगर, है ना। पुराना नाम या प्राचीन नाम पूछेगा एरण का। एरण कहाँ आता है? सागर में, इंपॉर्टेंट है ये, पुरातात्विक स्थल है एरण। तो इतना ये तीन फैक्ट समझ में आए क्या? अब बात करते हैं अपन मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा अभ्यारण्य नौरादेही अभ्यारण्य जो सागर जिले में है दोस्तों, सागर जिले में है, डायरेक्ट क्वेश्चन आता है। इसकी स्थापना 1975 में की गई थी। ये मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा अभ्यारण्य है, इसलिए क्वेश्चन बनते रहता है। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा अभ्यारण्य कौन सा है? नौरादेही अभ्यारण्य है जो सागर में है। और यही देश में यहीं पे दोस्तों अफ्रीकन कंट्री है एक नामीबिया, क्या है? नामीबिया। नामीबिया देश से चीता लाया गया है दोस्तों, चीता बसाए जाने की योजना बनाई गई है और चीता लाया गया है। क्वेश्चन आता है कई बार, है ना, क्वेश्चन कई बार आता है किस अभ्यारण्य में अफ्रीकन कंट्री नामीबिया देश से चीता लाया गया है, चीता बचाए जाने की योजना बनाई गई है, चीता बसाए जाने की योजना बनाई गई है। तो नामीबिया देश से चीता लाया गया है, यहाँ पे लाया गया है और नामीबिया देश से चीता बसाए जाने की योजना यहीं पे प्रस्ताव यानी ला लिया गया है। तो ये नौरादेही अभ्यारण्य जो सागर में है, याद रखना है। क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा अभ्यारण्य है ये। यहाँ से प्रभावित होने वाली नदी देख लेते तो घसान नदी दोस्तों सागर जिले से बहती है। घसान नदी बेतवा नदी की सहायक नदी है, क्वेश्चन आ सकता है, याद रखना है। घसान नदी किसकी? घसान नदी किसकी? बेतवा नदी की सहायक नदी है। बेतवा में जाके मिल जाती है, बेतवा की सहायक नदी है। बीना नदी की बात करेंगे तो बीना नदी भी बहती है यहाँ पे, बीना नदी बेतवा की सहायक नदी है, याद रखना है। घसान और बीना बेतवा की सहायक नदी है। बीला और बेबस ये दो नदी इस जिले से बहती है, छोटी नदी काफ़ी लेकिन है, बीला और बेबस। तो ये तीन नदी, चार नदियों के नाम याद रखना है मैंने जो आपको बताया। जनसंख्या व क्षेत्रफल की दृष्टि से सागर तीसरा सबसे बड़ा जिला है दोस्तों। तो दोस्तों जब मध्य प्रदेश का पांडुरना जिला नहीं बना था, तो पांडुरना नहीं जिला नहीं बना था तो मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा क्षेत्रफल की दृष्टि से छिंदवाड़ा दूसरे नंबर पे था, शिवपुरी तीसरे नंबर पे था, सागर। लेकिन अब ऐसा चेंज हो गया दोस्तों, है ना। अब मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला है शिवपुरी, सबसे बड़ा जिला है शिवपुरी। दूसरे नंबर का क्या है? सागर, दूसरे नंबर का सागर है, याद रखना है। क्षेत्रफल की बात हो रही है एरिया वाइज। अगला फैक्ट देखेंगे, बीना तेल रिफाइनरी दोस्तों, यहाँ पे बीना तेल रिफाइनरी स्थापित है, बीना तेल रिफाइनरी स्थापित है दोस्तों, है ना। बीना तेल रिफाइनरी, बीना परिष्करणी भी बोलते हैं उसको हिंदी में, तेल रिफाइनरी जो कहाँ पर है? अगा सौदा गांव में है, सागर में। अगा सौदा गांव में है, ओमान की सहायता से स्थापित किया गया था दोस्तों, ये ओमान देश की सहायता से स्थापित किया गया था, याद रखना है, क्वेश्चन आता है, है ना। एक तेल रिफाइनरी है जो अपने सागर जिले के बीना में स्थित है, इस है ना, और इसको भारत ओमान परिष्करणी लिमिटेड कहते हैं। इसका नाम पूरा पूरा क्या है? भारत ओमान तेल रिफाइनरी या तेल रिफाइनरी। भारत ओमान दोनों देश के सहयोग से बनाई गई थी। क्वेश्चन कई बार आ चुका है, बीना तेल रिफाइनरी कहाँ है पूछेगा तो बीना में है, बीना सागर में आता है। और किस देश की सहायता से स्थापित की गई थी? तो ओमान देश, ओमान देश है दोस्तों। ओमान देश किधर है आपको पता होगा, नहीं पता क्या? तो एशिया में देखना आप, पश्चिमी एशिया में मिलेगा ओमान, है ना। ओमान देश की सहायता से स्थापित की गई थी। ओमान में तेल निकलता है, है ना। तो ये स्टील कॉम्प्लेक्स कहाँ है, ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं कई बार। स्टील कॉम्प्लेक्स कहाँ है? सागर में है। जैसे अपन ने पढ़े थे चमड़ा कॉम्प्लेक्स देवास में है, वैसे ही ये स्टील कॉम्प्लेक्स है, कहाँ बना हुआ है? सागर में। अगला है सिद्ध गांव औद्योगिक विकास केंद्र है दोस्तों। यहाँ पे क्या नाम है उसका? सिद्ध गांव। क्वेश्चन ऐसे आ सकता है कभी, सिद्ध गांव औद्योगिक विकास केंद्र कहाँ पर है? सागर में है, याद रखना है। मध्य प्रदेश का प्रथम गोकुल ग्राम रतौना में प्रस्तावित है दोस्तों। रतौना आता कहाँ है? सागर में। तो ये गोकुल गांव क्या है? ये गोकुल गांव क्या है? तो केंद्र सरकार ने मध्य प्रदेश का पहला गोकुल ग्राम सागर जिले में बनाने का फैसला किया है दोस्तों। इसके अलावा राज्य सरकार ने यहाँ पे 500 एकड़ ज़मीन पर अलाटमेंट किया है ज़मीन को, और 600 देसी गायों की रहने की व्यवस्था की गई है यहाँ पे। गायों की 600 देसी गायों की गौ माता है ना, गौ माता का गाँव बनाने वाला है यहाँ पे। तो ये प्रस्तावित है रतौना में। तो मध्य प्रदेश का पहला गोकुल यानी गायों का गाँव रतौना में प्रस्तावित है, याद रखना है। सागर में आबचंद की गुफाएं हैं दोस्तों, आबचंद की गुफाएं। क्वेश्चन आ सकता है, सागर रोड पर मिलेगा आबचंद की गुफा के पास चट्टानों में सदियों से अद्भुत शैल चित्र यानी चट्टानों में जो चित्रकारी की गई है वो देखने को मिलती है यहाँ पे, जो मिटाने से भी नहीं मिटती। और आबचंद एक पर्यटन स्थल बन गया है, कुदरत का करिश्मा है ये एक प्रकार का, प्राकृतिक आनंद की अनुभूति लेने भी लोग यहाँ आते हैं। और यहाँ पे एक आबचंद की गुफाएँ हैं, क्वेश्चन आ सकता है। घाघेरी नदी की घाटी के किनारे है। आबचंद की गुफाएं कहाँ पर है, ऐसा क्वेश्चन आएगा, ये सागर में है, याद रखना है। सागर में धमोनी उर्स लगता है दोस्तों, एक उर्स लगता है, एक मेला लगता है, है ना, जिसका नाम क्या है? धमोनी उर्स। तो धमोनी उर्स का आयोजन मध्य प्रदेश के सागर जिले के धमोनी में होता है, इसलिए इसको धमोनी उर्स कहते हैं। ये उर्स बहुत प्रसिद्ध है, अप्रैल मई के महीने में आयोजित किया जाता है। धमोनी उर्स नाम है उसका, धमोनी उर्स। क्वेश्चन आ सकता है धमोनी उर्स किसकी मजार पर लगता है दोस्तों, किसकी मजार लगता है? तो मस्तान शाह वली है, मस्तान शाह वली की मजार पर अप्रैल मई के महीने में यहाँ उर्स लगता है दोस्तों। तो धमोनी उर्स का आयोजन किसकी मजार पर होता है? तो मस्तान शाह वली की मजार पर अप्रैल मई के महीने में उर्स का आयोजन होता है, याद रखना है। क्वेश्चन आएगा धमोनी उर्स कहाँ लगता है? सागर में। सागर के दर्शनीय स्थल देखेंगे तो एरण मैंने बता दिया, एरण एक पुरातात्विक स्थल है और यहाँ से सती प्रथा के प्रथम साक्ष्य हमको मिले हैं। भानुगुप्त का अभिलेख है, है ना, भानुगुप्त का अभिलेख है। और यहाँ से क्या बताया था मैंने कि यहाँ पे किसकी सती होने की बात की गई थी, यानी बात प्रमाण मिले थे, तो गोपराज नामक सेनापति की मृत्यु होने पर उसकी पत्नी ने सती होने का उल्लेख यहीं से मिलता है, भानुगुप्त का अभिलेख है, है ना। उसके बाद रहली का सूर्य मंदिर भी स्थापित है यहाँ पे एक, रहली का सूर्य मंदिर, रहली का सूर्य मंदिर, राहतगढ़ किला और राहतगढ़ जलप्रपात, दो चीज मिलती है यहाँ पे। राहतगढ़ किला किस जिले में है करके क्वेश्चन आ चुका है एक बार, तो राहतगढ़ का किला, राहतगढ़ का किला कहाँ पर है? सागर में है। और यहाँ पे राहतगढ़ जलप्रपात भी स्थित है दोस्तों। लाख बंजारा झील इंपॉर्टेंट है। लाख बंजारा झील बीचों बीच में है शहर के, है ना। तो लाख बंजारा झील सागर की प्रसिद्ध बंजारा झील है दोस्तों, सागर के मध्य स्थित है। इस झील के चारों तरफ सागर शहर बसा हुआ है दोस्तों। इस झील के चारों तरफ सागर शहर बसा हुआ है। तो लाखा बंजारा बोलते हैं उसको, या लाख बंजारा भी बोलते हैं। लाखा बंजारा है। लाखा बंजारा झील कहाँ है? सागर में है, याद रखना है। मंगलगिरी जैन तीर्थ स्थल है दोस्तों, इंपॉर्टेंट है। मंगलगिरी जैन तीर्थ स्थल है ना, जैन तीर्थ स्थल है, जैनियों का तीर्थ है। जैनों के वहाँ पर जैन तीर्थ स्थल है, वहाँ पर जैन धर्म के कई सारे प्रसिद्ध मंदिर है, काफ़ी एकड़ में फैला हुआ है और बड़े बड़े मंदिर बने हुए हैं। जैन क्वेश्चन आ सकता है मंगलगिरी जैन तीर्थ स्थल कहाँ पर है। वैसे ही एक और जैन, कई सारे जैन तीर्थ स्थल है दोस्तों। एक और है मोहनखेड़ा, मोहनखेड़ा जैन तीर्थ स्थल, ये धार में है दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट है, आ सकता है ना। मोहनखेड़ा जैन तीर्थ स्थल कहाँ है, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, तो ये धार में है, याद रखना है। और मध्य प्रदेश में कई सारे जैन तीर्थ स्थल है, है ना, जैन तीर्थ स्थल है, तो दो तीन याद रखना है। मोहनखेड़ा जैन तीर्थ स्थल कहाँ है क्वेश्चन पूछेगा, तो जैनियों का तीर्थ है, ये भी धार में है। वैसे ही यहाँ पे मंगलगिरी जैन तीर्थ स्थल है, कहाँ पर है ये? मंगलगिरी जैन तीर्थ स्थल सागर में है। मध्य प्रदेश का सबसे पहला विश्वविद्यालय हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय, जिसकी स्थापना 1946 में की गई थी दोस्तों। डायरेक्ट क्वेश्चन आता है। मध्य प्रदेश का सबसे पुराना या सबसे पहला विश्वविद्यालय हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय था, जिसकी स्थापना 1946 में की गई थी। ये मध्य प्रदेश का सबसे पुराना विश्वविद्यालय है, इतना याद रखना है, है ना। और इसे केंद्रीय यूनिवर्सिटी का दर्जा भी प्राप्त है दोस्तों। इसे केंद्रीय यूनिवर्सिटी का दर्जा 2009 में दिया गया था। देखो यहाँ नेक्स्ट फैक्ट मिलेगा। इसे केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा भी हासिल है हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय को, यानी सेंट्रल यूनिवर्सिटी है ये एक प्रकार की। 2009 में इसे सेंट्रल यूनिवर्सिटी बना दिया गया। क्या क्या क्वेश्चन आ सकते हैं यहाँ से? मध्य प्रदेश का सबसे पहला विश्वविद्यालय है ना, हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय 1946 में हुई थी स्थापना, कहाँ पे है? सागर में है। इसे केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा भी हासिल है, 2009 में हासिल किया गया था। और मध्य प्रदेश में दो केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं दोस्तों, एक तो डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय सागर में है, दूसरा है अमरकंटक में इंदिरा गांधी राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति विश्वविद्यालय, वो कहाँ पर है? वो है कहाँ? अनूपपुर अमरकंटक में दोस्तों, अनूपपुर अमरकंटक में है। तो मध्य प्रदेश में दो विश्वविद्यालय का भी ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि मध्य प्रदेश में केंद्रीय विश्वविद्यालय की संख्या कितनी है? दो। एक मैंने बता दिया हरि सिंह गौर, दूसरा है इंदिरा गांधी राष्ट्रीय जनजाति विश्वविद्यालय जो अमरकंटक अनूपपुर में है। दो केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा हासिल है। बुंदेलखंड मेडिकल कॉलेज 2009 में स्थापित किया गया था। यहाँ पे बुंदेलखंड मेडिकल कॉलेज सागर में है। जवाहरलाल नेहरू पुलिस अकादमी दोस्तों ये 1986 में इसकी स्थापना की गई थी, ये सागर में है। पुलिस है ना, पुलिस अकादमी थी ये, मध्य प्रदेश पुलिस अकादमी, इसका नाम जवाहरलाल नेहरू के नाम पर रखा गया है। तो जवाहरलाल नेहरू राज्य पुलिस अकादमी कहाँ पर है पूछेगा तो सागर में है, 1986 में हुई थी स्थापना, है ना। अगला है मध्य प्रदेश की फॉरेंसिक साइंस प्रयोगशाला, फॉरेंसिक साइंस प्रयोगशाला, तो उसका क्या नाम है? फॉरेंसिक साइंस प्रयोगशाला को बोलेंगे इंग्लिश में अपन state forensic science laboratory Madhya Pradesh. कहाँ पे है ये कहाँ पर है प्रयोगशाला? ये सागर में है। डायरेक्ट ऐसे क्वेश्चन आएगा, बस यही क्वेश्चन पूछेगा, state forensic science laboratory Madhya Pradesh में है तो कहाँ है? तो वो सागर में। वो कहाँ है? सागर में। इतना याद रखें इससे। उसके बाद देखिए यहाँ देखेंगे किस किस का यहाँ जन्म हुआ है। तो मुकेश तिवारी दोस्तों अभिनेता है ये, अभिनेता मुकेश तिवारी का जन्म यहीं हुआ था। मुकेश तिवारी को आप जानते होंगे, मुकेश तिवारी एक भारतीय फिल्म अभिनेता है जो मुख्य रूप से हिंदी सिनेमा में काम करते हैं। अरे वो जो गंगा जल, गोलमाल में इन्होंने काम किया है। गोलमाल में वसूली भाई, हाँ गोलमाल में जो वसूली भाई थे वही है ये मुकेश तिवारी का जन्म। क्वेश्चन आ सकता है मुकेश तिवारी का जन्म कहाँ हुआ था? सागर में। पंडित रविशंकर शुक्ल प्रथम मुख्यमंत्री जो थे मध्य प्रदेश के, पंडित रविशंकर शुक्ल का जन्म भी सागर में हुआ था और इनकी समाधि भी यहीं सागर के हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय के परिसर में है, याद रखना है। मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री पंडित रविशंकर शुक्ल का जन्म सागर में हुआ था। गोविंद नामदेव का जन्म भी यहीं हुआ था दोस्तों। गोविंद नामदेव को जानते होंगे आप, गोविंद नामदेव जो कई पिक्चरों में है, है ना। गोविंद नामदेव जो पहले टीवी सीरियल में भी काम किए हैं और कई कई मूवी में आपको विलन के कैरेक्टर में, पुलिस वाले कैरेक्टर में देखने को मिलेंगे, वही है गोविंद नामदेव। गोविंद नामदेव का जन्म कहाँ हुआ था? सागर में। डॉक्टर क्वेश्चन आ सकता है। डॉक्टर हरि सिंह गौर, डॉक्टर हरि सिंह गौर का जन्म भी सागर में हुआ था और ये सागर विश्वविद्यालय के संस्थापक है ना, सागर हरि सिंह गौर सागर विश्वविद्यालय के संस्थापक और कुलपति बने थे दोस्तों 25 नवंबर 1946 को, है ना। इतना याद रखना है। तो यहाँ से किस किस का जन्म हुआ था? मुकेश तिवारी का जन्म हुआ था सागर में, पंडित रविशंकर शुक्ल सागर में जन्म हुआ था, गोविंद नामदेव जो अभिनेता है उनका जन्म भी हुआ था, डॉक्टर हरि सिंह गौर का जन्म भी हुआ था, सागर विश्वविद्यालय के संस्थापक रहे हैं। अगर डॉक्टर हरि सिंह गौर की समाधि अगर पूछेगा तो सागर विश्वविद्यालय के परिसर में है। सागर विश्वविद्यालय के परिसर में पंडित रविशंकर शुक्ल और डॉक्टर हरि सिंह गौर की समाधि है, याद रखना है। अब नेक्स्ट लेक्चर में अपन, यानी इसी लेक्चर में बात करते हैं अपन दमोह जिले की दोस्तों। तो दमोह सागर संभाग के अंतर्गत आता है, याद रखना है। क्वेश्चन आ सकता है कई बार कि सागर संभाग के अंतर्गत कौन सा जिला आता है? दमोह जिला आता है। इसे पीतल नगरी के नाम से जाना जाता है, पीतलों के लिए प्रसिद्ध है दोस्तों। इसका प्राचीन नाम क्या था? टुंडीकर। टुंडीकर है ना, मध्य प्रदेश का प्राचीन जनपद था, एक प्रकार का जनपद था जिसका नाम था टुंडीकर, है ना। क्वेश्चन आ सकता है टुंडीकर किस जनपद का नाम था? तो दमोह जनपद का, यानी टुंडीकर वर्तमान में दमोह क्षेत्र है। टुंडीकर प्राचीन नाम टुंडीकर है ना, मध्य प्रदेश का प्राचीन जनपद था टुंडीकर जो दमोह जिले में है, है ना। नामकरण देखेंगे तो दमोह जिले का नामकरण कैसे पड़ा? तो रानी दमयंती के नाम पे इसका नाम पड़ा है दोस्तों। तो पौराणिक कथाओं के अनुसार राजा नल की पत्नी रानी दमयंती के नाम पर इस जिले का नाम दमोह पड़ा, दमोह पड़ा नामकरण समझ में आ गया। दमोह जिले में बत्तीगढ़ का प्रसिद्ध किला है दोस्तों, और ये पारसियन वास्तुकला का उत्तम उदाहरण है। पारसियन वास्तुकला से बनाया गया है, पारसियन डिजाइन है उसमें, पारसियन वास्तुकला से निर्माण किया गया है। तो बत्तीगढ़ का किला क्वेश्चन आ सकता है, कहाँ है? दमोह में, याद रखना है बत्तीगढ़ का किला, बत्तीगढ़ का किला। यहीं पे एक दोस्तों दमोह में ही संग्रामपुर नामक ऐतिहासिक स्थल है दमोह में। संग्रामपुर नामक ऐतिहासिक स्थल है, संग्रामपुर दमोह का ऐतिहासिक स्थल है जो रानी दुर्गावती के ससुर संग्राम शाह ने बसाया था, जो रानी दुर्गावती के ससुर संग्राम शाह ने बसाया था दोस्तों, याद रखना है इसको। अगला फैक्टर, रानी दुर्गावती अभ्यारण्य कहाँ है? तो बोले दमोह में। रानी दुर्गावती अभ्यारण्य पूछेगा, दमोह याद रखना है। विंध्याचल पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी, जो विंध्याचल पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी है सद्भावना की चोटी, सद्भावना की चोटी, इसी का एक और नाम है गुडविल की चोटी बोलते हैं। ये दमोह जिले में स्थित है दोस्तों। विंध्याचल पर्वतमाला बहुत लंबा है, है ना, तो ये विंध्याचल पर्वतमाला मध्य प्रदेश में है, मध्य प्रदेश को दो हिस्सों में बांटता है, तो ये मध्य प्रदेश में है। तो इस पूरी पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी दमोह जिले में मिलेगी दोस्तों। चोटी का नाम है सद्भावना की चोटी, इसको गुडविल की चोटी भी बोलते हैं। ये 752 मीटर ऊंची है, है ना। क्वेश्चन ऐसे ही आएगा, विंध्याचल पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? सद्भावना की चोटी, याद रखना है। दमोह जिले में डायमंड सीमेंट फैक्ट्री है, मायसेम नामक एक फैक्ट्री है, बिरला सीमेंट फैक्ट्री है। तो यहाँ पे सीमेंट फैक्ट्री ज़्यादा है दोस्तों, diamond cement factory, Mycem cement factory, Birla cement factory, सब ये कारखाने यहाँ पे स्थापित है दमोह जिले में। दमोह जिले में पान का उत्पादन भी होता है दोस्तों। पान, जो पान खाते हैं अपन, पान का उत्पादन और पीतल उद्योग के लिए दमोह जिला प्रसिद्ध है। पीतल उद्योग के लिए दमोह जिला प्रसिद्ध है, याद रखना है। नोहटा गौराहा नदी के किनारे स्थित है या प्राचीन नहलेश्वर मंदिर स्थित है दोस्तों। तो नोहटा नामक एक यहाँ पे स्थान मिला है, प्राचीन स्थान है, वहाँ पे गौरया नदी के किनारे स्थित है और प्राचीन नगर, प्राचीन शहर या प्राचीन मंदिर नहलेश्वर मंदिर यहीं पे स्थित है, याद रखना है दमोह में। यहाँ पर रानी दुर्गावती कालीन सिंगोरगढ़ का किला स्थित है दोस्तों। क्वेश्चन आ सकता है सिंगोरगढ़ का किला कहाँ पर है? यहाँ पर दलपत शाह और रानी दुर्गावती दोनों रहते थे इस किले में। दलपत शाह और रानी दुर्गावती रहते थे दोस्तों इस किले में। तो यहाँ पर रानी दुर्गावती कालीन सिंगोरगढ़ का किला स्थित है, याद रखना है। दमोह जिले के अन्य दर्शनीय स्थल गुलाब झील स्थित है यहाँ पे। निदान कुंड जलप्रपात इंपॉर्टेंट है, निदान कुंड जलप्रपात दमोह जिले में, निदान कुंड जलप्रपात दमोह जिले में। कुंडलपुर जैन तीर्थ स्थल है यहाँ पे, एक इंपॉर्टेंट है, यानी प्रसिद्ध मंदिर है, है ना। कुंडलपुर कुंडलपुर में प्रसिद्ध जैन मंदिर है। कुंडलपुर में जैन तीर्थ स्थल भी है ये, और प्रसिद्ध जैन मंदिर है वहाँ पे एक, है ना। जैन मुनि श्री तरुण सागर जी महाराज की जन्मस्थली दोस्तों। तरुण सागर जी महाराज को आप जानते होंगे, जो अपने कड़वे प्रवचन के लिए प्रसिद्ध है। कड़वे प्रवचन देते हैं दोस्तों, है ना, कड़वे प्रवचन देते हैं इन्होंने। तो इतना ही याद रखना है यहाँ से, इनके बारे में याद रखना, क्वेश्चन आ सकता है इनसे। जैन मुनि श्री तरुण सागर जी महाराज की जन्मस्थली सागर है, सागर है, सागर है, है ना। तो इतनी इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है। तो सागर नहीं, सॉरी दमोह है, दमोह, दमोह है, दमोह जिला पढ़ रहे हैं अपन अभी, दोनों जिले साथ में पढ़ा रहा हूँ इसलिए सागर निकल गया मुँह से। दमोह है, दमोह को पीतल नगरी कहते हैं, है ना। और मैंने बता दिया दमोह में संग्रामपुर, दमोह में संग्रामपुर नामक स्थान है, इसको याद रखना है। संग्रामपुर ऐतिहासिक स्थल है। यहीं पे रानी दुर्गावती की लड़ाई हुई थी दोस्तों, यहीं पे अकबर का सेनापति और रानी दुर्गावती की लड़ाई हुई थी, और यहाँ पे ही रानी दुर्गावती वीर गति को प्राप्त हुई थी, है ना, याद रखना है। उसके बाद बात करते हैं अपन नेक्स्ट जिला इसी लेक्चर में, पन्ना जिला। पन्ना को आंवला जिला कहते हैं दोस्तों। आंवले का उत्पादन यहाँ बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए इसको आंवला जिला घोषित किया गया है पन्ने का। तो पन्ना में बुंदेलखंड रियासत के अंतर्गत, बुंदेलखंड रियासत के अंतर्गत राजा छात्रसाल के शासक में शामिल था। जो राजा छात्रसाल हुए उनके जो शासन था उसके अंतर्गत शामिल था ये पन्ना जिला। ये फैक्ट ये बताने की कोशिश किया गया है। यहाँ पर अजयगढ़ का किला स्थित है दोस्तों, जिसका निर्माण राजा अजय पाल ने करवाया था। तो क्वेश्चन आता है डायरेक्ट, है ना, अजयगढ़ का किला किस जिले में है पूछेगा, पन्ना में, जिसका निर्माण अजय पाल ने करवाया था। अजयगढ़ के किले में ही अमन का महल है दोस्तों, अमन महल, अमन महल, अमन महल है एक अजयगढ़ के किले में अमन महल है, जिसका निर्माण राजा अमन ने करवाया था, राजा अमन ने करवाया था, याद रखना है। नेक्स्ट देखेंगे, गिद्ध रिपोर्ट आई थी 2021 में, तो पन्ना जिले में सर्वाधिक गिद्धों की संख्या पाई गई है 981। तो पन्ना जिले में सर्वाधिक गिद्धों की संख्या पाई गई है और मध्य प्रदेश को गिद्ध राज्य का दर्जा भी मिल चुका है। मध्य प्रदेश को गिद्ध राज्य भी कहा जाता है क्योंकि सर्वाधिक गिद्ध यहीं पे है। आगे चलते हैं, अगला फैक्ट देखें, पन्ना टाइगर रिजर्व के बीचों बीच से केन नदी निकलती है। तो दोस्तों पन्ना टाइगर रिजर्व और यहाँ पे पन्ना राष्ट्रीय उद्यान भी स्थित है, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान भी स्थित है। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान के बारे में आपको जानकारी के लिए बता दूं, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान पन्ना छतरपुर में आता है, जिसकी स्थापना 1981 में की गई थी और 1994 में टाइगर प्रोजेक्ट में शामिल किया गया था। इसको टाइगर रिजर्व यानी टाइगर प्रोजेक्ट में शामिल किया गया था। यहाँ पर सर्वाधिक रेंगने वाले जीव यानी रेप्टाइल पार्क है ये एक प्रकार का। पन्ना टाइगर रिजर्व जो है ये यहाँ पर रेप्टाइल पार्क यानी रेंगने वाले जीव जंतुओं का संरक्षण किया जाता है और ये केन नदी इसके बीचों बीच से बहती है दोस्तों, इतना याद रखना है। केन घड़ियाल अभ्यारण्य भी है यहाँ पे पन्ना छतरपुर में, केन नदी के किनारे, उसका नाम यहाँ पे घड़ियालों का संरक्षण किया जा रहा है इसलिए इसका नाम पड़ा है केन घड़ियाल अभ्यारण्य, पन्ना छतरपुर में है, याद रखना है। इसके अलावा गंगेऊ वन्य जीव अभ्यारण्य, गंगेऊ वन्य जीव अभ्यारण्य ये भी केन नदी के किनारे, गंगेऊ बांध भी बना हुआ है वहाँ पे, है ना। तो कभी क्वेश्चन आ सकता है अपने को, पन्ना जिले में है, याद रखना है।
वन्य जीव अभ्यारण्य, गंगेऊ वन्य जीव अभ्यारण्य क्वेश्चन आएगा ना तो याद रखना है, गंगेऊ वन्य जीव अभ्यारण्य। 2020 में पन्ना बायो स्फीयर रिजर्व सेंटर को यूनेस्को की सूची में शामिल किया गया है। तो दोस्तों आपको जानकारी के लिए बता दूं, ये 2020 की बात है, है ना। तो 28 अक्टूबर 2020 को world network of biosphere reserve की सूची में इसको शामिल किया गया। किसको? पन्ना को शामिल किया गया। याद रखना है, पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व सेंटर, है ना। तो ये समझ में आया, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। मध्य प्रदेश में 3 बायोस्फीयर रिजर्व सेंटर मैंने बताया था, एक तो है पचमढ़ी, दूसरा है अमरकंटक और तीसरा ये बना है अपना पन्ना। तो 3 बायोस्फीयर रिजर्व सेंटर है मध्य प्रदेश में, इतना याद रखें। मध्य प्रदेश में हीरा उत्पादक जिला है दोस्तों। हीरा पन्ना प्रसिद्ध है हीरो के लिए, यहाँ पे बहुत ज़्यादा हीरे का उत्पादन होता है। हीरा जिला कहते हैं इसको, पन्ना को हीरा जिला भी बोला जाता है, याद रखना है। हीरो का उत्पादन के कारण इसको पन्ना प्रसिद्ध है हीरो के लिए। प्रमुख औद्योगिक केंद्र है यहाँ का पुरैना, पुरैना नाम का एक प्रमुख औद्योगिक केंद्र है, तो इसका नाम याद रख सकते हैं आप। इस जिले के प्रमुख मंदिर देखेंगे तो प्राणनाथ का मेला है ना, प्राणनाथ मंदिर में एक मेला लगता है जिसका नाम है प्राणनाथ का मेला। बलदेव का मेला भी लगता है, इंपॉर्टेंट है बलदेव का मेला। शरद सौम्या का मेला, शरद सौम्या का मेला जो प्राणनाथ का मेला है दोस्तों, इसी का एक और नाम है शरद सौम्या का मेला, तो उसी का नाम है। तो ऑप्शन कभी दे सकता है प्राणनाथ का मेला या शरद सौम्या का मेला, ये प्राणनाथ के मेले का ही दूसरा नाम है शरद साम्या का मेला, साम्या का मेला। तो याद रखना 3 मेले इंपॉर्टेंट है यहाँ के। मंदिर देखेंगे तो बलदेव मंदिर है ना, बलदेव का मेला भी वहीं लगता है। ये मंदिर इंपॉर्टेंट है, नचना कुठार पार्वती मंदिर, ये इंपॉर्टेंट है, ये वाला मंदिर इंपॉर्टेंट है, परीक्षा के हिसाब से आ सकता है। नचना कुठार पार्वती मंदिर, दागीची मंदिर, दाघीची मंदिर, प्राणनाथ मंदिर भी इंपॉर्टेंट है, सबसे ज़्यादा पूछा जाता है प्राणनाथ मंदिर कहाँ पर है, ये पन्ना में है। पद्मावती मंदिर, पद्मावती मंदिर ये भी पन्ना में है। तो पन्ना से इतनी चीज़ें थी इंपॉर्टेंट, मैंने बताया। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान के बारे में याद रखना है, है ना। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान के बारे में जो मैंने बताया वो याद रखना। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना 1981 में की गई थी और 1994 में टाइगर प्रोजेक्ट में शामिल किया गया था। रेपेटाइल पार्क कहते हैं इसको यहाँ पे। इसके बीचों बीच से केन नदी बहती है और ये बायोस्फीयर रिजर्व सेंटर भी घोषित है पन्ना, है ना। ये जो पढ़े अपन ने, ये इंपॉर्टेंट है 2020 में। पन्ना समझ में आया, पन्ना को आंवला जिला कहते हैं। देखिए छतरपुर जिला, तो छतरपुर शहर की स्थापना दोस्तों 1785 में बुंदेल राजा छात्रसाल ने की थी। बुंदेल राजा छात्रसाल के नाम पे ही इसका नाम छतरपुर पड़ा। तो छतरपुर शहर की स्थापना 1785 में बुंदेल राजा छात्रसाल ने की थी, है ना, याद रखना ये फैक्ट। चंदेल शासकों की राजधानी होने के कारण, चंदेल शासकों की राजधानी होने के कारण इस क्षेत्र को जेजाक भुक्ति भी कहा जाता है। क्वेश्चन आ सकता है जेजाक भुक्ति किसे कहा जाता है, तो याद रखना बुंदेलखंड को कहा जाता है या फिर छतरपुर को कहा जाता है, है ना। छतरपुर को जेजाक भुक्ति, जेजाक भुक्ति भी कहा जाता है दोस्तों, जेजाक भुक्ति भी कहा जाता है। तो चंदेल शासकों की राजधानी होने के कारण इसे जेजाक भुक्ति भी कहा जाता है। छतरपुर जिले में प्रसिद्ध खजुराहो के मंदिर है दोस्तों, जिसका निर्माण चंदेल शासकों के द्वारा इस मंदिरों का निर्माण कराया गया था। तो इसके बारे में मैं आगे आपको डिटेल में बताऊंगा, तो यही बता देता हूँ साथों साथ। तो सुनिए दोस्तों, ये जो खजुराहो के मंदिर है दोस्तों, खजुराहो के मंदिरों का निर्माण चंदेल शासकों के द्वारा 950 ईस्वी से 950 ईस्वी के मध्य कराया गया था दोस्तों। 950 ईस्वी से 1050 ईस्वी के मध्य कराया गया था, याद रखना है, है ना। यहाँ पे कुल 85 मंदिर थे, लेकिन वर्तमान में 22 मंदिर अस्तित्व में है। इस मंदिरों की खोज, ये खजुराहो के मंदिरों की खोज किसने की क्वेश्चन आ सकता है, तो TS Burt ने खजुराहो के मंदिरों की खोज करी थी। खजुराहो के मंदिरों को 3 समूह में बांटा गया है। खजुराहो के मंदिरों को 3 समूह में बांटा गया, पश्चिमी समूह के मंदिर, पूर्वी समूह के मंदिर और दक्षिणी समूह के मंदिर। पश्चिमी समूह के मंदिर में सर्वाधिक मंदिर पश्चिमी समूह में है दोस्तों। जो सबसे बड़ा मंदिर है इस खजुराहो का कंदरिया महादेव मंदिर, वो पश्चिमी समूह में आता है। पूर्वी समूह में 3 मंदिर है इंपॉर्टेंट, दक्षिणी समूह के मंदिर, तो 3 समूह में बांटा गया, याद रखना है। कंदरिया महादेव मंदिर के बारे में आगे पढ़ेंगे अपन। कंदरिया महादेव मंदिर खजुराहो का सबसे बड़ा मंदिर है, है ना, सबसे बड़ा मंदिर है, जिसका निर्माण चंदेल शासक विद्याधर ने करवाया था। चंदेल शासक विद्याधर ने करवाया था। और खजुराहो के मंदिर को यूनेस्को में शामिल किया गया है। खजुराहो के मंदिरों को यूनेस्को में 1986 में शामिल किया गया था, याद रखना है। मध्य प्रदेश का पहला स्थल था जो ये यूनेस्को की विश्व धरोहर में शामिल हुआ था, तो ये पहला स्थल था खजुराहो के मंदिर। तो यहाँ से समझ में आ गया होगा जो मैंने बोल के बताया। अगला है 14 जनवरी 1931 में हुए चरण पादुका कांड। तो दोस्तों यहाँ पे एक चरण उर्मिल नदी के किनारे एक सभा चल रही थी, चरण पादुका कांड के नाम से मशहूर है। तो इसे ही मध्य प्रदेश का जलियांवाला बाग हत्याकांड कहा जाता है। जलियांवाला बाग हत्याकांड में जैसा हुआ था वैसे ही यहाँ पे हुआ था, है ना, इसलिए इसको उपनाम दिया गया, उसको संज्ञा दी गई है। चरण पादुका कांड को मध्य प्रदेश का जलियांवाला बाग हत्याकांड कहा जाता है। ये जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? 14 जनवरी 1931 को हुआ था। तो ये तारीख याद रखना है। और ऐसा क्वेश्चन आता है चरण पादुका कांड को क्या कहा जाता है? जलियांवाला बाग हत्याकांड कहा जाता है, याद रखना है।
देश की पहली नदी जोड़ो परियोजना, तो दोस्तों नदी जोड़ो परियोजना बनाई गई थी, जो एक नदी का पानी कम हो गया था तो दूसरी नदी का पानी उसमें लाया गया था। तो केन बेतवा लिंक परियोजना, केन बेतवा लिंक परियोजना 2005 में शुरू की गई थी। विश्व जल दिवस के अवसर पर शुरू की गई थी। 22 मार्च 2021 को मंजूरी दी गई थी। 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है। तो देश की पहली नदी जोड़ो परियोजना का नाम था केन बेतवा लिंक परियोजना। डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है, इसलिए याद रखना है। केन बेतवा लिंक परियोजना भारत की पहली नदी जोड़ो परियोजना थी। उर्मिल परियोजना दोस्तों ये केन नदी पर बना हुआ है और ये उर्मिल परियोजना जो है ये मध्य प्रदेश प्लस उत्तर प्रदेश की संयुक्त परियोजना है। ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं। मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की संयुक्त परियोजना है उर्मिल परियोजना, इसका नाम याद रखना है। रानेह जलप्रपात केन नदी पर है दोस्तों। रानेह जलप्रपात कहाँ पे? केन नदी पर, छतरपुर में है। रानेह जलप्रपात केन नदी पर है, छतरपुर में, नाम याद रखना है, क्वेश्चन आते रहता है, है ना। केन घड़ियाल अभ्यारण्य, यहाँ घड़ियालों का संरक्षण किया जा रहा है, पन्ना और छतरपुर के मध्य स्थित है। तो घड़ियालों का संरक्षण किया जा रहा है, केन घड़ियाल अभ्यारण्य पन्ना छतरपुर में है। या पन्ना ऑप्शन दे सकता है या छतरपुर दे सकता है। तो केन घड़ियाल अभ्यारण्य याद रखना है। प्रमुख नदियों की बात करेंगे अपन तो यहाँ केन नदी बहती है इस जिले से, केन नदी है ना, केन नदी। उसके अलावा यहाँ से कौन सी नदी बहती है? मीर हसन नदी बहती है। मीर हसन नदी केन नदी में जाके मिलती है। उर्मिल नदी बहती है, उर्मिल नदी भी केन नदी में जाकर मिलती है दोस्तों। तो इस जिले से तीन नदी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा एक और नदी बहती है इस जिले से जिसका नाम है सुनार नदी। सुनार नदी। चार नदी इंपॉर्टेंट है, केन, मीर हसन, उर्मिल और सुनार नदी बहती है। उसके बाद छतरपुर जिले में अंगोर व बंडेर में हीरा उत्पादन किया जाता है। तो कभी ये याद रखना है, अंगोर की खदान किससे संबंधित है? हीरे से। अंगोर की खदान और बंडेर की खदान, ये हीरे की खदानें हैं दोनों छतरपुर की, और यहाँ से हीरे का उत्पादन होता है। तो ये खदानों के नाम याद रखना है, कभी खदान पूछे जा सकते हैं, है ना। ये हीरा उत्पादन ये खदान है, एक प्रकार सा माइन है, है ना। तो अंगोर और बांडेर की खदान से हीरा निकलता है। 2020 में खजुराहो में हीरा संग्रहालय बनाने की घोषणा की गई है। तो हीरा संग्रहालय कहाँ बनेगा? खजुराहो में बनेगा, है ना, खजुराहो में बनेगा, इसको गड़बड़ मत करना। पन्ना में भी निकलता है हीरा, पन्ना से लगा हुआ छतरपुर है, छतरपुर में भी निकलता है। तो यहाँ पे बनाने की घोषणा की गई है। तो हीरा संग्रहालय कहाँ बनेगा क्वेश्चन आ सकता है, तो ये बनेगा छतरपुर में, याद रखना है। बुंदेलखंड ताप विद्युत केंद्र यहाँ प्रस्तावित है, कहाँ? छतरपुर में, जिसका नाम रखा गया बुंदेलखंड ताप विद्युत केंद्र, ये याद रखें। कोरोना संक्रमण रोकने के लिए छतरपुर जिले में हमारो हमारो घर हमारो जिम्मेदारी अभियान शुरू किया गया था। हमारो घर हमारो जिम्मेदारी अभियान कहाँ से शुरू किया गया था पूछेगा कोरोना के चलते, तो ये उस टाइम पे कहाँ से शुरू किया गया था? छतरपुर से शुरू किया गया था, याद रखना है दोस्तों। इसके अलावा और देखते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट है। खजुराहो को स्थापत्य कला का तीर्थ भी कहा जाता है। स्थापत्य कला का मतलब यहाँ पे आर्किटेक्चर से है। स्थापत्य कला का मतलब आर्किटेक्चर से है, यानी कारीगरी। यहाँ की मंदिरों में, महलों में बहुत सारी कारीगरी देखने को मिलती है, एक से एक वास्तुकला, स्थापत्य कला देखने को मिले हैं। तो इसीलिए इसको स्थापत्य कला का स्थापत्य कला का तीर्थ कहा जाता है खजुराहो को, याद रखना है दोस्तों, डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है। छतरपुर के धुबेला में मस्तानी महल स्थित है। धुबेला नाम की जगह है, धुबेला नाम की छतरपुर में, वहाँ पे मस्तानी महल स्थित है। मस्तानी महल, मस्तानी महल कहाँ है पूछा जा सकता है। छात्रसाल संग्रहालय पूछेगा तो ये धुबेला ही में है। छात्रसाल संग्रहालय धुबेला में है दोस्तों, याद रखना है। प्रतिवर्ष खजुराहो में भारतीय शास्त्रीय नृत्य समारोह का आयोजन किया जाता है और ये भारत का सबसे बड़ा शास्त्रीय नृत्य समारोह है दोस्तों, इंपॉर्टेंट है ये, है ना। भारतीय शास्त्रीय नृत्य समारोह का आयोजन कहाँ होता है? खजुराहो में होता है, याद रखना है। और ये भारत के सबसे बड़े शास्त्रीय नृत्य समारोह में से एक है, तो इसलिए पूछा जाते रहता है, याद रखना है। प्रतिवर्ष यहाँ खजुराहो में भारतीय शास्त्रीय नृत्य समारोह का आयोजन होता है, इंपॉर्टेंट है। खजुराहो का मंदिर, खजुराहो का कंदरिया महादेव मंदिर मैंने बता दिया था। खजुराहो में कंदरिया महादेव मंदिर है, कंदरिया महादेव मंदिर है जो खजुराहो का सबसे बड़ा मंदिर है। इसका निर्माण चंदेल शासक विद्याधर ने करवाया था, इतना याद रखें बस, है ना। ऑप्शन आ सकता है इसका निर्माण विद्याधर ने करवाया था, विद्याधर। अरे विद्याधर ऑप्शन नहीं देगा दोस्तों तो घंगदेव ऑप्शन देगा, याद रखना है। घंगदेव, एनसीईआरटी की किताब में घंगदेव नाम लिखा है और कई बुकों में विद्याधर लिखा है। तो उसका कारण यह है कि विद्याधर के बाद गंगदेव गद्दी पर बैठा था, विद्याधर के बाद घंगदेव गद्दी पर बैठा था, वहाँ का राजा बना था, तो दोनों का नाम आता है, तो दोनों में से एक ही नाम परीक्षा में आएगा, याद रखना है, है ना। विद्याधर एनसीईआरटी की बुक में घंगदेव लिया हुआ है। तो ये लक्ष्मण मंदिर है दोस्तों, यहाँ पे लक्ष्मण मंदिर, लक्ष्मण मंदिर जो है ये पश्चिमी समूह का मंदिर है, यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। चित्रगुप्त मंदिर है यहाँ पे एक चित्रगुप्त मंदिर, चित्रगुप्त मंदिर, चित्रगुप्त मंदिर जो है ये चित्रगुप्त मंदिर, ये भी पश्चिमी समूह का मंदिर है। आदिनाथ और घटाई मंदिर, आदिनाथ और घटाई मंदिर है यहाँ पे, आदिनाथ और घटाई मंदिर ये पूर्वी समूह के मंदिर है, आदि प्रमुख मंदिर है, यहाँ कई सारे मंदिर है। तो खजुराहो के मंदिरों के बारे में मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था ना। खजुराहो के मंदिरों का निर्माण चंदेल शासकों के द्वारा 950 से 1050 ईस्वी के मध्य कराया गया था। यहाँ पे उस टाइम पे 25 मंदिरों का समूह था, वर्तमान में 22 मंदिर बचे। इन मंदिरों की खोज टीएस बर्ट ने की थी, टीएस बर्ट ने की थी। खजुराहो के मंदिर को 3 समूह में बांटा गया है, पश्चिमी समूह के मंदिर, पूर्वी समूह के मंदिर, दक्षिणी समूह के मंदिर। इस खजुराहो में सबसे बड़ा मंदिर कंदरिया महादेव मंदिर है, जिसका निर्माण विद्याधर या घंगदेव ने करवाया था। यूनेस्को की सूची में खजुराहो के मंदिर शामिल है, ये 1986 में शामिल किए गए थे, इतना याद रखना है। छतरपुर में जल बिहारी का मेला लगता है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। छतरपुर में जल बिहारी का मेला लगता है, ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं। जल बिहारी का मेला कहाँ लगता है? छतरपुर बुंदेलखंड के अंतर्गत आता है। छतरपुर जो है बुंदेलखंड के अंतर्गत आता है और यहाँ पे बुंदेली बोली बोली जाती है। यहाँ पे भाषा का भी पूछा तो बुंदेली, बुंदेली भाषा बोली जाती है, ऐसा क्वेश्चन आ जाता है कई बार, याद रखें। छतरपुर के बाद अपन नेक्स्ट जिला इसी लेक्चर में डिस्कस करेंगे टीकमगढ़। तो इसका प्राचीन नाम टेहरी था, टेहरी, था। याद रखना इसका प्राचीन नाम क्या था? टेहरी था। ओरछा के राजा हुए जिसका नाम था विक्रमजीत ने टेहरी को अपनी राजधानी बनाया था। क्वेश्चन आ सकता है, टेहरी को राजधानी किसने बनाया था? ओरछा के राजा विक्रमजीत ने टेहरी को अपनी राजधानी बनाकर इसका नाम टीकमगढ़ रखा था, कर दिया था। इसका नाम टीकमगढ़ कर दिया था। टीकमगढ़ को बुंदेलों की शौर्य भूमि भी कहा जाता है। बुंदेलों की शौर्य भूमि टीकमगढ़ को कहा जाता है, याद रखना है। मध्य प्रदेश का सर्वाधिक पशुधन वाला जिला टीकमगढ़ है, ये क्वेश्चन आ सकता है। मध्य प्रदेश का सर्वाधिक पशुधन वाला जिला, पशुधन वाला जिला कौन सा है? टीकमगढ़ है। मध्य प्रदेश का सर्वाधिक पशुधन वाला जिला पूछेगा, टीकमगढ़ है। ऊषा जलप्रपात है यहाँ पे कुंडेश्वर नामक स्थान पर जमदार नदी पर, जमदार नदी पर ऊषा जलप्रपात है कुंडेश्वर नामक स्थान पर जमदार नदी पर, जमदार नदी पर ऊषा जलप्रपात टीकमगढ़ में है, कुंडेश्वर नामक स्थान पर जमदार में। आर्थिक उत्पादन केंद्र व इकाई देखते हैं अपन तो टीकमगढ़ बेल मेटल कला आकृति के लिए प्रसिद्ध है, जिसे भौगोलिक संकेत यानी जीआई टैग दिया गया है। तो बेल मेटल क्या होता है दोस्तों, तो आपको जानकारी के लिए बता दूं, बेल मेटल का उपयोग उच्च गुणवत्ता वाली घंटियां बनाने के लिए किया जाता है। तांबे और टीन का एक उच्च टीन मिश्रण होता है। किस किस का मिश्रण होता है? बेल मेटल तांबे का, तांबे प्लस टीन का होता है, है ना, तांबे प्लस टीन का होता है। तो यहाँ पे इसको जीआई टैग दिया गया है दोस्तों, ये काफ़ी फेमस है वहाँ पे। टीकमगढ़ का बेल मेटल कला आकृति, कला आकृति यानी वहाँ पे मूर्तियाँ बनाई जाती है, उसके खिलौने बनाए जाते हैं, उसकी मूर्तियाँ जैसे कि गणेश भगवान की मूर्तियाँ, जैसे कि कुछ वस्तुएं बनाई जाती है, सजावट के सामान बनाए जाते हैं, बेल मेटल के एक से एक कला आकृतियाँ बनाई जाती है जो काफ़ी प्रसिद्ध है। इसी कारण इसे मध्य प्रदेश सरकार ने जीआई टैग प्रदान किया गया है। तो इंपॉर्टेंट है टीकमगढ़ का बेल मेटल कला आकृति जिसे जीआई टैग मिला है। क्वेश्चन आ सकता है बेल मेटल कला आकृति कहाँ प्रसिद्ध है? टीकमगढ़ में है, है ना। प्रतापपुरा औद्योगिक केंद्र है, यहाँ का प्रमुख औद्योगिक विकास केंद्र है प्रतापपुर, इंपॉर्टेंट है। प्रतापपुर औद्योगिक विकास केंद्र है दोस्तों प्रतापपुर टीकमगढ़ का। मध्य प्रदेश की जो पहली महिला मुख्यमंत्री हुई थी उमा भारती, उसका गृह क्षेत्र यही है, है ना। तो ये टीकमगढ़ की थी। तो मध्य प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री का क्या नाम है दोस्तों? पहली महिला मुख्यमंत्री का नाम उमा भारती, गड़बड़ मत करना। पहली महिला मध्य प्रदेश की राज्यपाल थी, उसका नाम था सरला ग्रेवाल, सरला ग्रेवाल। तो दोनों पे कंफ्यूजन होता है, इसलिए मैंने यहाँ साथों साथ बता दिया। सरला ग्रेवाल राज्यपाल थी और ये पहली महिला मुख्यमंत्री उमा भारती, है ना, याद रखना है। तो टीकमगढ़ से इतनी चीज़ थी इंपॉर्टेंट, बस परीक्षा के लायक। टीकमगढ़ से प्राचीन नाम, टेहरी को किसने राजधानी बनाया था? विक्रमजीत ने। बुंदेलों की शौर्य भूमि कहा जाता है, ये इंपॉर्टेंट है, पशुधन वाला जिला है। और यहाँ का GI tag important है, इसको याद रखना है। प्रतापपुरा औद्योगिक क्षेत्र। निवाड़ी की बात करते हैं दोस्तों, मध्य प्रदेश का 52वां जिला बना निवाड़ी। 51वां जिला कौन सा था? आगर मालवा था, जो शाजापुर जिले से अलग करके बनाया गया था, है ना। 51वां जिला आगर मालवा था, जो शाजापुर जिले से अलग करके बनाया गया था 16 अगस्त 2013 को। 52वां जिला था निवाड़ी। ये देखो 52वां जिला है निवाड़ी, निवाड़ी जो 1 अक्टूबर 2018 को टीकमगढ़ से अलग करके बनाया गया और मध्य प्रदेश का 52वां जिला बना। तो इसकी तारीख याद रखना है। और किससे अलग करके बनाया गया? टीकमगढ़ से अलग करके बनाया है। तो इसमें देखते हैं बुंदेल शासक रुद्र प्रताप ने ओरछा शहर की स्थापना की थी कब? 1531 में। 1531 में ये क्वेश्चन आता है। ओरछा किसके अंतर्गत आता है? पहले निवाड़ी के अंतर्गत आता था, अब इसके अंतर्गत आता है किसके? सॉरी, पहले टीकमगढ़ के अंतर्गत आता था, अब निवाड़ी के अंतर्गत आता था। तो बुंदेलखंड शासक रुद्र प्रताप ने ओरछा शहर की स्थापना 1531 में की थी। तो ओरछा शहर की स्थापना किसने की थी? क्वेश्चन आ सकता है। रुद्र प्रताप बुंदेला ने। रुद्र प्रताप बुंदेला ने ओरछा शहर की स्थापना की थी 1561 में, सॉरी 1531 में। निवाड़ी जिले को का ओरछा बुंदेला व चंदेल शासकों की कर्मभूमि भी रहा है दोस्तों। ओरछा जो है निवाड़ी जिले का ओरछा बुंदेल व चंदेल शासकों की कर्मभूमि रहा है। बुंदेल शासकों की और चंदेल शासकों की कर्मभूमि रहा है, है ना, रहा है। उसके बाद देखिए ये वाला फैक्ट तो मैंने बता दिया, 1 अक्टूबर 2018 को टीकमगढ़ जिले से अलग करके बनाया गया मध्य प्रदेश का 52वां जिला। टीकमगढ़ जिले की 3 तहसीलों को मिलाकर 52वां जिला बनाया गया, जिसका नाम रखा गया निवाड़ी। तो निवाड़ी खुद एक तहसील है, ओरछा और पृथ्वीपुर ये 3 तहसील शामिल है वर्तमान में इसके अंतर्गत। निवाड़ी, ओरछा, पृथ्वीपुर 3 तहसील शामिल है। दृष्टि से इंपॉर्टेंट है। निवाड़ी जिले का लाडपुरा खास गांव, गांव का नाम है दोस्तों ये लाडपुरा खास गांव को यूनाइटेड नेशन वर्ल्ड टूरिज्म के द्वारा बेस्ट टूरिज्म विलेज का अवार्ड दिया गया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है कि निवाड़ी जिले का कौन सा गांव का नाम क्या है? लाडपुरा खास गांव का नाम है। लाडपुरा खास गांव को यूनाइटेड नेशन वर्ल्ड हेरिटेज के द्वारा बेस्ट टूरिज्म विलेज का अवार्ड दिया गया है। बेस्ट टूरिज्म विलेज का अवार्ड दिया गया है, याद रखना है। बेस्ट टूरिज्म विलेज का अवार्ड दिया गया है किसको? लाडपुरा खास गांव को। तो इतना याद रखें इसके बारे में। आगे चलते हैं, भौगोलिक स्थिति देखेंगे। मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल व जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा जिला निवाड़ी बन गया है दोस्तों। तो क्षेत्रफल और जनसंख्या दोनों की दृष्टि से सबसे छोटा जिला पूछेगा तो निवाड़ी है। जब इसका 2018 में गठन हुआ तो ये बन गया है क्षेत्रफल और जनसंख्या दोनों की दृष्टि से सबसे छोटा जिला निवाड़ी। अगला है ओरछा बेतवा नदी के किनारे स्थित है। क्वेश्चन आ जाता है, ओरछा बेतवा नदी के किनारे स्थित है और इसे 2020 में यूनेस्को की लैंडस्केप सिटी सूची में शामिल किया है। तो आपको जानकारी के लिए बता दूं काम की बातें, है ना। मध्य प्रदेश के ऐतिहासिक शहर ग्वालियर और ओरछा को दो शहर शामिल हुए इसके अंतर्गत, दो शहर शामिल हुए, एक ग्वालियर और ओरछा को यूनेस्को ने अपने अर्बन लैंडस्केप सिटी प्रोग्राम के तहत विश्व धरोहर सूची में शामिल किया है। यूनेस्को के इस निर्माण को पर्यटन की दृष्टि से काफ़ी बड़ी उपलब्धि माना जा रहा है और इससे अपने मध्य प्रदेश को भी काफ़ी फायदा होगा, है ना, पर्यटन को काफ़ी फायदा होगा। तो दो शहर ओरछा को और ग्वालियर को तो लैंडस्केप सिटी सूची में शामिल किया है 2020 को, याद रखना है। ओरछा बेतवा नदी के किनारे स्थित है। सांस्कृतिक देखेंगे अपन तो बुंदेलखंड के अंतर्गत निवाड़ी जिले में प्रसिद्ध पर्यटन और ऐतिहासिक नगरों में ओरछा का विशेष महत्व है। तो ओरछा का विशेष महत्व है। ओरछा कहाँ आता है? निवाड़ी में। ओरछा में राजा राम मंदिर है दोस्तों। ये राजा राम मंदिर या इसे राजा राम मंदिर ही कहते हैं, राजा राम मंदिर। ये एकमात्र ऐसा मंदिर है जहाँ भगवान श्री राम को राजा के रूप में पूजा जाता है। तो यहाँ भगवान श्री राम को भगवान और राजा दोनों के रूप में पूजा जाता है, पूजा की जाती है। क्वेश्चन आ सकता है कि इस मंदिर में भगवान श्री राम को राजा के रूप में पूजा की जाती है या राजा के रूप में पूजा जाता है। तो ये है राजा राम मंदिर है ओरछा में, याद रखना है ओरछा में है। चतुर्भुज मंदिर ओरछा में है, चतुर्भुज मंदिर ओरछा। कंचन घाट है यहाँ पे, बेतवा नदी के किनारे एक घाट बना हुआ है ओरछा में, वो घाट का नाम है कंचन घाट। जहांगीर महल इंपॉर्टेंट है, ओरछा में है जहांगीर महल। जहांगीर महल का निर्माण वीर सिंह देव बुंदेला ने करवाया था। वीर सिंह देव बुंदेला ने करवाया था जहांगीर के लिए। जहांगीर आने वाला था, है ना, जहांगीर यहाँ पे उसके स्वागत के लिए बनवाया था जहांगीर महल। तो जहांगीर महल कहाँ पर है? ओरछा में, और इसका निर्माण वीर सिंह देव बुंदेला ने करवाया था, याद रखना है। बुंदेल शासकों की छतरी यहाँ पे मिल जाएगी आपको, बुंदेल शासकों की छतरियाँ हैं यहाँ पे, तो ये समझ में आ गया। ओरछा में रामायण कला संग्रहालय है, क्वेश्चन डायरेक्ट आता है। ओरछा में क्या है? रामायण कला संग्रहालय स्थित है दोस्तों, पूछा जाएगा रामायण कला संग्रहालय कहाँ पर है? ओरछा में है। तो ये हमने निवाड़ी जिले के बारे में डिस्कस किए। तो दोस्तों इस लेक्चर में हमने सभी डिस्कस कर लिए, सागर संभाग के अंतर्गत आने वाले सारे जिलों को डिस्कस किए हैं, है ना। तो आपको लेक्चर कैसा लगा कमेंट करके बता सकते हैं, और प्रीवियस लेक्चर देखने के लिए मेरे चैनल में प्लेलिस्ट मिल जाएगी परीक्षा धाम बुक, वहां जाके आप सारे लेक्चर देख सकते हैं और अपनी तैयारी धकाधक जारी रख सकते हैं। Thanks for watching, नमस्कार।